नमस्कार दोस्तों, मैं गौतम सिंह Gokul classes में आप सभी का स्वागत करता हूँ। आज आपके लिए लेकर आया हूँ coffee ki khoj kisne kiya और कहाँ और कब बना। दोस्तों, कॉफ़ी की खोज क्या बकरी ने किया? पूरे डिटेल्स में मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगा। तो चलिए दोस्तों, आपको बताते हैं coffee ki khoj kisne kiya. घटना बहुत पूर्व इथी इथियोपिया की है। काल्दी नाम का एक गडरिया अपनी बकरी चरा रहा था। अचानक कुछ बकरियों ने एक अनजाने जंगली पौधों की लाल बेरियां चबा ली। बेरियां चबाते ही वे कूदने फांदने लगी। काल्दी को लगा कि बेरियों में कोई नशीली चीज़ है। उसने कुछ बेरियां तोड़ ली और पूरी घटना की जानकारी अपने गांव के पादरी को दे दी। पादरी ने उन्हें पानी में उबाल कर पिया। इसे पीने से उनके शरीर में चुस्ती फुर्ती भर गई। पहले वह चर्च में प्रार्थना के समय ऊँघने लगते थे, जबकि वह घंटों चर्च में उपदेश देते रहते थे। पादरी ने लोगों को नींद भगाने के लिए बेरियों को उबाल कर पीने की सलाह दी। बाद में इथियोपिया से कॉफ़ी का चलन अरब पहुंचा और तेरहवीं शताब्दी में अरब में वह बेहद लोकप्रिय पेय बन गया। अरबवासी कॉफ़ी की फलियों का निर्यात करते थे, लेकिन बीज या पौधे किसी को नहीं देते थे। उन्हें डर था कि ऐसा करने से उनका कॉफ़ी व्यापार ठप हो जाएगा। लेकिन फिर भी चोरी छिपे कॉफ़ी के पौधे कुछ अन्य देशों में पहुंचे। हिंदुस्तान से गए कुछ यात्री कॉफ़ी के कुछ पौधे अपने साथ ले आए। डचवासी भी इसी तरह से कुछ पौधे ले गए और जावा में इसकी खेती शुरू कर दी। इन देशों में लोकप्रिय होने के बाद कॉफ़ी पूरे विश्व में फैल गई। कॉफ़ी में कैफीन नामक रसायन पाया जाता है जो दिमाग को उत्तेजित करता है। यही कारण है कि कॉफ़ी को बुद्धिजीवियों ने सबसे ज़्यादा अपनाया। बुद्धिजीवियों की अड्डेबाजी के लिए मशहूर कॉफ़ी हाउस का जन्म सबसे पहले यूरोप में हुआ। न जाने कितने आंदोलनों, क्रांतियों और विद्रोहों का जन्म कॉफ़ी हाउसों में हुआ। कॉफ़ी के पीछे अनेक संस्कृतियों और रीति रिवाज भी प्रचलित है। तुर्की में शादी के समय दूल्हे को शपथ लेनी होती है कि वह दुल्हन को जिंदगी भर कॉफ़ी पिलाएगा।
दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा? अगर आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबा दें ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगा। Thank you दोस्तों, राधे राधे दोस्तों।